Criminal Breach of Trust and Cheating सुनने में ये दोनों ही वर्ट्स काफे सिमिलर लगते हैं न? But under law इन दोनों वर्ट्स में एक बहुत ही basic difference है तो quickly देखते हैं कि इन दोनों वर्ट्स में क्या difference है Under any criminal offense जो एक basic चीज सबसे ज़ादा important होती है वो होती है intention तो वैसे तो criminal breach of trust and cheating इन दोनों में ही accused का intention मौझूद होता है and intention होता है सामने वाले से दोखा करना But जो एक basic difference criminal breach of trust and cheating में होती है वो ये है कि criminal breach of trust में accused का intention शुरू से नहीं होता है For example, सामने वाले ने मुझे कुछ पैसे दिये कुछ दिन के लिए सम्हाल के रखने के लिए मुझे उस पैसे के साथ कुछ गलत करने का intention नहीं था But क्योंकि इतने सारे पैसे मैंने पहले कभी नहीं देगे थे So suddenly मेरा mind change हुआ And मेरा ये intention हुआ कि क्यो ना मैं इन पैसों को चुरा लो ये हुआ criminal breach of trust वहीरा intention शुरू से ही उन पैसों पर कभजा करने का है In that case इसे cheating कहेंगे So in simple words Criminal breach of trust में accused की intention शुरू से ही खराब नहीं होती है But process के दौरान कभी उसकी intention दगमगा सकती है Whereas in cheating accused की intention शुरू से ही खराब होती है Malified होती है And उसका intention होता है कि वो wrongful gain करे सामने वाले इंसान से अगर law से related आपको ऐसे ही और भी doubt हो मुझे कमें सक्षिन में जरू पताईगा